आप लोग जीत रहे हैं, तीन शूने हैं, 169, 166, 154, कोई एक कॉमन फैक्टर, सुधान शुत्रिवेदी The first common factor is, now the politics has become modified, M-O-D-I-F-I-A-D The first common factor is, now the quality of the country, the politics has become a leader, आप लोगों को अवशक्ता के लिवाज्टाय कारें, विवस्ताव करें, नंबर दो विकास के कारें, इंफ्रास्ट्राक्ट, नंबर तीन सुरक्षा, देश की आंत्रिक और वाह सुरक्षा इस्टाबलिश करना, और नमबर पूर सांस्कृतिक गौरव इन चारों को मोदी जी के नित्रतों है हमने जो इस्थापित किया है यह उस राजनीत के पृति जनता का एक विश्वास है और हमारे लिए यह सौभागे की बात है कि हमने फिछले तीन पीडियों से जो आधार बनाया है मैं सिर्फ एक बात कहना चाहता हूँ मैं उधारन देना चाहता हूँ जब राजस्थान में पंद्रवा साल है यह अशोग गैलो जी के मुख्यमंति जने का तीनों तर मिलाने जब पंद्रा हफते रह जाते हैं तब आप आनन फानन में तरह तरह के कमिट्मेंट करना शुरू करते हैं जनता को साफ समझने आता है कि आपके मन में क्या था और यह चटपटा हट है कि अइमानदारिया हम करते हैं गरीबों के लिए पहले बाकाइदा विचार करते हैं सर्वे करते हैं टार्गेट करते हैं सेग्मेंट को तब देते हैं तो मोदी जी की गारेंटी गारेंटी अब आखी धपोर शंक हैं वो यह भी दिखाई परड़ा है चुनाव परड़ा अचा इंडी ऐलाइंस के फ्यूचर को लेकर आप किस सरह से देखते हैं देखें मैं इसको दो डामेंचन देखें इन चुनाव परड़ामों के बाद निश्चित रूप से खले ही उपर से इंडिया ऐलाइंस कहें कि उसे दुख हो रहा पर इंडिया ऐलाइंस के जादा तर खटक जिसमें त्रणमूल कॉंग्रेस भी होगी निटिश कुमार जी भी होंगे अखिलेश जी भी होंगे शरफपवार जी होंगे उनके दिली दिल में लड़ू फूट रहे होंगे कि अब हम हकीकत में जो चाहेंगे वो करवा पाएंगे तो हो सकता कॉंग्रेज के दिल में मोहरम हो और उनके दिल में एदो रही हो किया बंडिया एलाइंस में कस्के खीचा तानी होगी पर और ट्रिमम वोर्ट पुरी तरह कॉंग्रेज की तरफ जा रहा है चेत्री दल को छोड़ेएग मुझा जै जै दिलाइगा दान्शु उत्रवेदी जी आप बीजेपी के सांसद हैं तिलंगाना में कॉंग्रेस को जो एक बड़ी बड़त मिल रही है वो एक फैक्टर बहुत बड़ा है दक्षिन कॉंग्रेस युक्त हो गया है करणाटक के बाद तिलंगाना क्या आपको लगता है कि कॉंग्रेस जो ग हमने मजबूत वड़ाई लड़ी थी, तेलंगाना में हमने लंबी छलांग लगाने का प्रयास किया, पर कई बार होता है, पहली बार में आप लंबी छलांग नहीं लगा पाते, इस क्यान नवे में हमने सरकार बनाने का दावा किया, 120 सीटों पे रहे गए थे, फिर 96 में 160 पे कि जिसके सनातन धर्म के विनाश करने के स्टेटमेंट को भी कॉंगरेस को गया है, इसलिए AIMM जो की ओवेसी की पार्टी है, जिसने पिछली बारी साथ सीटे जीती थी, वो तीन जीत रही है, उन हिलाकों में भी कॉंगरेस कूच कर रही है, यानि मुसलमानों ने कॉंगर कॉंगरेस को ओवेसी से उपर रखा है, क्या आपको लगता नहीं है कि देश भर में अगर ये ट्रेंड देखने को मिलेगा, तो उत्तर परदेश के अंदर भी अगर मुसलमान कॉंगरेस को उपर रखेंगे, ऐसे ही बाकी परदेशों में रखेंगे, तो वो बाकी दलों के मुसलिम डिफ्टी सीम देना पड़ जाएगा? सुलांशु जी, एक सवाल, OBC या कास सेंसेस पर भी एक तरीके का रेफेरेंड़म ये जना देश, ये देश का जना देश है, कास सेंसेस पर देश का जना देश रेफेरेंड़म कह सकते हैं? सुलांशु जी, अगर हम राजस्तान की बात करें तो राजस्तान के कई संभागों में बीजेपी को बड़त है, लेकिन गहलोत का किला उस तरह से नहीं हिल रहा, जोतपुर वाला जिस तरह से हिलना चाहिए था, अभी तक की ये अपडेट है, गुजर बेल्ट के अंदर बीजेपी का परदर्शन बेतर हुआ है, 11 सीटों में बीजेपी आगे देखने को मिल रही है, 11 से 12 सीटों में परिणाम सब के सामने है, संगठन ने जो काम किया उसके परिणाम सब के सामने है, बहुत अच्छी जीत है, मद्यप्रदेश के जनता को एके सब को बदाई तो अशनी वी वैशनव को आपने सुना, बंपर जीत भारती जनता पार्टी की, हिंदी पट्टी मद्यप्रदेश, 36 गड़, राजिसान, 30 से बीजेपी, सबसे बड़ी पार्टी, मद्यप्रदेश में क्लियर मेंडेट, 116 मेजिकल फिगर, 160 क्लियर मेंडेट, राजिसान क की बात कर लिजे, 199, 107, क्लियर मेंडेट, फिष्ट जना देश, 36 गड़ की बात कर लिजे, 96, बहुमत का अकड़ा, 54, बीजेपी, क्लियर मेंडेट, टेलंगाना में हलाकि कॉंग्रेस पार्टी को 66 सीटे मिलती नजर आ रही है, सुधानशू त्रिवेदी हमारे साथ लगत अचारे प्रमोद किष्टम कह रहे हैं, सनातन का श्राप लगा है कॉंग्रेस पार्टी को अब इस ये दर्शकों विवेक पे छोड़ता हूँ, मगर एक बात मैं कहना चाओंगे, ये राजनीत ये दर्शा थी, कि अब आब मुखोटा इतना बदल के राजनीत नहीं कर सकते, कि मद्ध्य परदेश में कबलनाच जी, हिंदू राष्ट जैसे विशे पर भी घुमा फ लेकिन कमल नाथ क्या करते हैं, कमल नाथ में दो मेनद करी। खड़ी थी तो कैसे चुना विलडवालेंगे वुपेश बगेल अकेले लड़ते हुए दिखाई दिये तो इन सब चीजों का नुकसान हुआ लेकिन फिर मैं कहा रहा हूँ सुनामी है ये भारत्य जनता पार्टी की तीनों पूरे हिंदी पट्टी के अंदर और तेलंगाना म कॉंग्रेस की प्रचंड और बहुत बड़ी जीत है इसमें कोई दोराय नहीं है अरुन का भी हम रुक कर सकते हैं लेकिन मैं फिर आपको बता दूं कि तीन चीज़े बहुत बड़ी है इस समय जो सबसे बड़ी खबर है कि 36 गड़ के अदर लगबग लगबग पूरी केवि जाता हुआ और राजस्तान में 110 तच करता हुआ और मद्दबर्देश के तो क्या कहने 160 के पार और कॉंग्रेस कमफरटेबल है अप्ते लंगाना के अंदर 66 पर ये बड़ी अपडेट है सीधा अरुन सिंग का हम रुक कर सकते हैं अरुन सिंग हमारे साथ है अरुन ओवर ट आप ये पोस्टर देखिए प्रदानमंत्री नरेंदर मोधी घरीब कल्यार उपर लिखा हुआ है वहां से शुरू है जेपी नड्डा शिवरा सिंग चवान अमिश्या होते हुए प्रदानमंत्री पर ही खतम है तो प्रदानमंत्री की बस यही कहानी है कि बीजेपी के मिल रही है आप लोगों को अभी तक रुजानों में अरे बात करो बताईए क्या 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 कहेंगे बहुत ही और हमारे पीजेपी की तरफ से हमारी युवा नेता जीतेंगे यह जो युवा नेताओं का दल है इसका नित्री तो कौन करेगा अभी तैय नहीं हुआ है ल इस प्रत करेंगे बिज बीच में ठक जाते हैं यह लोग और उसके बाद ढौन अ जाने लगते हैं लगते फिर बीच में ठक जाते हैं आप लोग्या क्या क्या मैं खालब कर क्या आप आप लोग पारटी कहेंगे ऐसे आए कि ड्शोल नंहीं नगाडे लड़ शड़ू झाल झाल झाल